स्टार प्लस का मोस्ट पॉपुलर सीरियल गुम है किसी के प्यार में सवि और ईशान कल पूरी रात घर के बाहर थे। ईशान की कार खराब होने की वजह से पहले ही वो काफी परेशान थे। उस पर सवि कार में बंद हो जाती है और कार की चाबी गटर में गिर जाती है। पूरी रात सवि कार में बंद हो जाती है और ईशान बारिश में भीग कर उसकी पहरेदारी करता है। सुबह ईशान का दोस्त प्रतीक कार मैकेनिक को लेकर जब आता है तब सवि बाहर निकल पाती है। वहीं पूरी रात बारिश में भीगने की वजह से ईशान को सर्दी लग जाती है। ऐसे में सवि उसे अदरक की चाय पिलाने के लिए एक टपरी पर ले जाती है, जहां वो ईशान के लिए लकड़ियां इकट्ठी करके आग लगाती है और अपनी साड़ी के पल्ले से उसका गीला सिर पोंछने को बोलती है। ईशान ने भी ऐसा ही किया। ईशान और सवि के गैर मौजूदगी में पूरा भोसले परिवार परेशान होता है। वहीं दुर्वा के लिए सवि की बुराई करने का इससे बेहतर मौका दूसरा कोई नहीं था। दूर्वा घर वालों और रीवा के सामने कहती है कि ऐसा कौन सा काम था जो दोनों पूरी रात घर से बाहर थे। जरूरी उसने ही दादा को जानकर बाहर रखा। ऐसे में राव साहेब कुछ बोल ही रहे थे कि ईशान और सवि घर पहुंच जाते हैं। ईशान घर वालों को बताता है कि उसके साथ क्या क्या हुआ। वहीं रीवा एक अटक सवि को देखती रहती है। इसके बाद अक्का साहेब सवि से उसकी ताई हिरनी का हाल पूछती हैं। सवि बताती है कि अब वो ठीक हैं और उनकी बॉडी में हरकत होना भी शुरू हो गई है। डॉक्टर ने कहा है कि वो जल्दी ही ठीक हो जाएंगी। ये सुनते ही अक्का साहेब मन में कहती हैं कि अच्छा है, फिर ये यहाँ से चली जाएगी और रीवा शादी करके आ जाएगी। तभी ईशान को हाथ में लगी चोट से खून बहने लगता है तो सवि के परेशान हो जाती है। ये देखकर रीवा को अच्छा नहीं लगता है। इस पर सवि ईशान की चोट पर दवा लगाती है तो अक्का साहेब रीवा से कहती हैं कि तुम करो। ये बात सवि को परेशान कर देती है। शो में जल्द ही एक दिलचस्प मोड़ आने वाला है। सवि ईशान को बेहद प्यार करने लगती है। वो अपने प्यार का इजहार ईशान को एक खास तोहफा देकर करना चाहती है। इसके लिए वो ईशान को एक बड़ा सा रेड हार्ट गिफ्ट करती है। सवि का तोहफा देखकर ईशान भड़क जाता है। वो सवि का तोहफा जमीन पर फेंक देता है। ये देखकर सवि काफी दुखी हो जाती है।